मोबाइल नहीं देने से गाली गलौज के बीच सर पर लाठी मारने से तेईस वर्षीय युवक की हत्या हुई। पारशिवनी पुलिस सीमा से एक ही सप्ताह के भीतर दूसरी हत्या की यह वारदात है। पारशिवनी पुलिस विभाग कर जिसके चलते कई सवाल या निशान उठ रहे हैं। लगातार हत्या की दूसरी वारदात होने से पारशिवनी तहसील सीमा में दहशत का माहौल पनपता जा रहा है। पुलिस विभाग की ओर से मिली जानकारी अनुसार पारशिवनी शिवाजी चौक पर शुक्रवार की शाम 10 से 12 बजे के दरमियान पालोरा निवासी 23 वर्षीय प्रीतम उर्फ मोनू काबरे और उसका मित्र आयुष वायके के बीच मोबाइल मांगने से गाली गलौज हुई। मृतक प्रीतम उर्फ मोनू ने आयुष को मोबाइल मांगा, जो आरोपी आयुष ने मोबाइल देने से मना करने पर मृतक ने आयुष को गाली गलौज की। इस बीच आयुष का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंचने से उसने प्रीतम के सर पर बांस की लाठी मार दी, जिससे प्रीतम घायल हुआ। घायल अवस्था में प्रीतम को शुक्रवार की शाम nagpur मेडिकल अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती किया गया। वहीं शनिवार सुबह सात बजे इलाज के दौरान प्रीतम की मौत हो गई। पारशिवनी पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर उसके खिलाफ मामला दर्ज किया। आगे की जांच पारशिवनी पुलिस विभाग के अधिकारी कर रहे हैं। घटना की गंभीरता को देखते हुए पुलिस अधीक्षक nagpur तथा उप विभागीय पुलिस अधिकारी प्रभारी ने पारशिवनी पुलिस स्टेशन आकर घटना की जानकारी ली। हत्या की एक ही सप्ताह में दूसरी वारदात है। पाँच दिन पहले तीन मित्रों ने अरोली निवासी बत्तीस वर्षीय युवक की हत्या कर जंगल में लाश को फेंक दी थी। घटना में लिप्त तीन आरोपियों को nagpur ग्रामीण पुलिस ने पकड़कर पारशिवनी पुलिस के हवाले किया था। वही हत्या की घटना की जांच शांत नहीं होती, वही दूसरी हत्या की घटना पारशिवनी पुलिस स्टेशन से मात्र कुछ ही दूरी पर शुक्रवार की शाम 10 से साढ़े दस बजे के दरमियान होने से शहर में दहशत का माहौल पनपता जा रहा है। पुलिस विभाग के होते हुए लगातार हत्या की वारदात होने से नगर में यह चर्चा का विषय बना हुआ है। पारशिवनी पुलिस के कर्तव्य दक्षता पर शहर में नागरिकों द्वारा सवाल या निशान उठ रहे हैं। INBCN NEWS के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।